हेलो दोस्तों, क्या हाल है आपके? मेरा नाम है प्रमोद। तो दोस्तों, आप लोगों से बहुत सारे लोगों का कमेंट ये आ रहा है कि iQOO 7 में जो लेटेस्ट सॉफ्टवेयर अपडेट आया है ना, जिसका वर्जन 6.70.41 है, क्या उस अपडेट के बाद जो HDR video को लेके इशू आ रही थी, मीन्स जब हम यूट्यूब पे HDR video play करते थे ना, तो जब हम बैक जाते थे तो स्क्रीन पूरी तरह से वाइट हो जाती थी, तो क्या ये प्रॉब्लम इस अपडेट के बाद फिक्स हुआ है कि नहीं? तो मैं कहूँगा दोस्तों, जो HDR video को लेके इशू आ रही थी स्क्रीन वाइटनेस की, वो तो काफ़ी हद तक फिक्स हो गया है, लेकिन इस अपडेट के बाद HDR video में एक और प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। क्या वो प्रॉब्लम देखने को मिल रही है, मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। एक्चुअली में क्या हो रहा है दोस्तों कि जब आप यूट्यूब पे HDR video play करते हैं ना, तो जो आपका ब्राइटनेस वाला सिस्टम है ना, वो पूरी तरह से काम ही नहीं कर रहा है, वो मैक्सिमम ब्राइटनेस पे अपने आप चला जा रहा है। आपको एक बार मैं दिखाऊं, आप देख सकते हैं यहाँ पे ये HDR video है, इसको मैं प्ले करता हूँ और इसको यहाँ पे दिखाऊं तो देख सकते हैं यहाँ पे जो ब्राइटनेस है ना, अपने आप मैक्सिमम लेवल पे चला जा रहा है। अब इसके बाद यहाँ पे जो ब्राइटनेस है ना, वो कम ज़्यादा करेंगे, उसके बाद भी ये काम प्रॉपर तरीके से नहीं करेगा। आप देख सकते हैं पूरी तरह से हमेशा ये ब्राइटनेस भी है, पूरी तरह से ब्राइटनेस जीरो पे है, फिर भी जो ब्राइटनेस है यहाँ पे मैक्सिमम लेवल पे है। तो ये एक प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। लेकिन आप लोगों से दोस्तों बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि ये HDR video में ऐसा होता है, लेकिन ऐसा नहीं होता है। मैं आपको दिखाऊँ एक बार। अब मेरे पास एक कम प्राइस का फ़ोन है, आप देख सकते हैं। अगर यहाँ पे मैं HDR video play करूँ तो आपको एक बार दिखाऊँ, यहाँ पे प्रॉपर तरीके से जो ब्राइटनेस लेवल है वो काम कर रहा है। एक बार देखिए, यहाँ पे अगर मैक्सिमम ले जा रहा हूँ तो मैक्सिमम पे है, आप देख सकते हैं अपने आप कम हो जा रही है, ज़्यादा हो जा रही है। लेकिन ये प्रॉब्लम आपके iQOO 7 में देखने को मिल रही है। हाँ, यहाँ पे जैसे ही आप बैक जाएंगे ना HDR video से, वो अपने आप जो ब्राइटनेस लेवल है अपने आप कम हो जाएगा। तो ये एक इशू मुझे भी देखने को मिल रही है। अगर आपने ये इशू फेस किया है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा दोस्तों। तो दोस्तों आज की video में बस इतना ही। video अच्छी लगी है तो लाइक करिए। धन्यवाद।